कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों की जान बचाने के लिए, दूसरों की भलाई के लिए अपना नुकसान कर बैठते हैं ताकि दूसरे का भला किया जा सके। लेकिन देखो, कुछ ऐसे भी इंसान हैं जिनका काम है दूसरों की जान बचाना, लेकिन पैसों के लिए वो अपनी ड्यूटी को इग्नोर कर दूसरों की जान, पेशेंट्स की जान खतरे में डाल देते हैं। ऐसे ही एक वाक्य सामने आया। Uttar Pradesh university of medical science Saifai के डॉक्टर समीर सराफ। देखो, एक डिवाइस होता है पेसमेकर। पेसमेकर का काम यह होता है कि हार्ट जिस रेट से बीट करता है ना, धड़कता है, उस रेट को रेगुलेट करना। यह उन पेशेंट्स में लगाया जाता है जिनमें हार्ट रेट जो है एबनॉर्मल होती है। तो इन्होंने क्या किया, 250 पेशेंट्स में ना पेसमेकर लगाया, लेकिन घटिया क्वालिटी का। पैसे ज़्यादा लिए, लेकिन पेसमेकर बिल्कुल घटिया क्वालिटी का था और ओवर प्राइस्ड था। चलो एक बात समझ में आती है कि ओवर प्राइस्ड है पेसमेकर, आपने करप्शन किया, लेकिन देखो ये बात बिल्कुल भी समझ में नहीं आती है, लेकिन ये चीज बर्दाश्त से बाहर है कि आपने ना जिन पेशेंट्स में ये पेसमेकर लगाए वो घटिया क्वालिटी के लगा दिए, बाद में कॉम्प्लिकेशंस हो गई उन पेशेंट्स में। आप दूसरों की जान कैसे खतरे में डाल सकते हो अपना पैसा कमाने के लिए, जबकि आपका काम ही है। डॉक्टर का काम क्या होता है? किसी भी कीमत पे पेशेंट की जान बचाना। इवन अगर देखो यूं बोलते हैं कि पेशेंट इवन अपराधी भी है ना, क्रिमिनल भी है, तो भी डॉक्टर का तो यही काम है कि उस अपराधी की भी जान बचाना। तो देखो बहुत सारे एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व हैं इस खबर में। डॉक्टर ने जो शपथ ली थी उसका वायलेशन किया गया है। यह भी सामने आया है कि जिस कंपनी से, लोकल कंपनी से सोर्स किए थे ना डॉक्टर ने पेसमेकर्स, उस कंपनी ने स्पॉन्सर करवाया इस डॉक्टर और फैमिली की फॉरेन ट्रिप्स को 5 बार। डॉक्टर ने जो कुछ किया प्रोफेशनल एथिक्स के अगेंस्ट है, प्रोफेशनल ड्यूटी के अगेंस्ट है। बाकी डॉक्टर्स को भी बदनाम करती हैं। देखो ये सारी जो न्यूज़ है, जनता का भरोसा उठ जाता है कई बार। आपकी क्या ओपिनियन है, क्या राय है इस इशू पे, आप बताइए। डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो, आपको छोटी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। कल है दिवाली, कल तो संडे है लेकिन, तो इसलिए आज ही आप दिवाली की शुभकामनाएं ले लीजिए। त्यौहार को आप सेलिब्रेट कीजिए। छोटी-छोटी जो खुशियां हैं लाइफ में उनको सेलिब्रेट करना ज़रूरी है। ये मौके होते हैं फैमिली के साथ यूनाइट करने के, आपके जो क्लोज फ्रेंड्स हैं, पुराने दोस्त हैं, उनको याद करने के ये मौके होते हैं। तो इन मौक़ों का आप भरपूर यूज़ कीजिए। एक दो दिन कुछ नहीं होता, दिवाली के दिन आप पढ़ाई नहीं भी करेंगे तो फ़र्क नहीं पड़ता। एक दिन का ब्रेक लीजिए बढ़िया ढंग से और दिवाली सेलिब्रेट कीजिए।
अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद next article criminalisation of politics से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कंटेक्स्ट देखो ये है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ना गाइडलाइंस इशू की है। हमारे देश में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और एमएलएस के अगेंस्ट जो केसेस चल रहे हैं ना, उनका जल्द से जल्द निपटारा करने के लिए। पहले मैं आपको सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी है ना उनके बारे में बताता हूं, उसके बाद ये पूरा टॉपिक हम ब्रीफ में डिस्कस करेंगे क्या है ये criminalisation of politics. Supreme court ने यह कहा है एमपीज और एमएलएस के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं उनको जल्दी डिस्पोज करने के लिए high courts special benches setup करें ताकि इन केसेस को जल्दी से जल्दी निपटारा हो उसके। एमपीज और एमएलएस के अगेंस्ट अगर देखो सीरियस ऑफेंस है ना, जिसमें डेथ पेनल्टी या फिर उम्र कैद की सजा सुनाई जा सकती है, तो ऐसे केसेस को ना जल्दी डिस्पोज करो, प्रायोरिटी दो। सभी केसेस को दो साल के अंदर अंदर डिस्पोज करना है। जैसे ही किसी एमपी या एमएलए के अगेंस्ट किसी क्राइम में चार्जशीट फाइल हुई ना, तो दो साल के अंदर अंदर उस केस को डिस्पोज करना है। और कई बार क्या होता है, सरकारी वकील जो होते हैं वो मिलीभगत कर लेते हैं क्रिमिनल मतलब एक्यूज्ड एमपी या एमएलए के साथ में, और जानबूझ के केसेस को ना डिले करते रहते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ऐसे पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स के अगेंस्ट एक्शन लिया जाए जो ट्रायल्स को जानबूझ के डिले करते हैं। सरकार को कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि आप उचित रिसोर्सेज प्रोवाइड कीजिए प्रोसिक्यूटर्स को ताकि जल्दी से जल्दी केसेस का निपटारा हो। For example additional man power, infrastructure, financial resources जो भी चाहिए। इसके अलावा इस केस में पिटिशनर ने ना एक और बात बोली थी। अभी देखो जिन एमपी या एमएलए के खिलाफ अपराध साबित हो जाते हैं और कोर्ट उन्हें दो या दो से अधिक साल की सजा सुनाता है, तो अभी प्रोविजन ये है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के सेक्शन 8(3 के अकॉर्डिंग कि उस एमपी या एमएलए को जितने भी साल की सजा हुई है ना, फॉर एग्जांपल पांच साल की सजा हुई है, तो पांच साल सजा काटने के बाद वो एक्स्ट्रा छह साल के लिए इलेक्शन नहीं लड़ सकता। जैसे इस साल यानी अभी आज की डेट में किसी एमपी को ना पांच साल की सजा हुई है 11 नवंबर 2023 को, तो पांच साल की सजा काटेगा, उसकी पूरी होगी पांच साल की सजा 10 नवंबर 2028 को। इसके और अलावा छह साल तक वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, यानी 10 नवंबर 2034 तक वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। तो पिटिशनर ने यह कहा था कि इसे ना आप लाइफ टर्म बैन में बदल दीजिए। मतलब अगर कोई एमपी या एमएलए जिसको दो से अधिक साल की सजा होती है तो ना वो जिंदगी भर इलेक्शन नहीं लड़ पाएगा, ना कि सजा काटने के छह साल बाद तक। इससे और डेटरेंस आएगा, एमपीज और एमएलएज में डर पैदा होगा कि क्राइम नहीं करना है। आज के समय में देखो सिचुएशन काफी खराब है। 2019 के लोकसभा इलेक्शंस के बाद जो लोकसभा गठित हुई ना, 43% नए जो एमपीज चुन के आए उनके खिलाफ केसेस चल रहे हैं। इसके अलावा फरवरी 2022 की मीडिया रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि हमारे देश में दिसंबर 2021 तक फॉर्मर और सीटिंग एमएलएज के अगेंस्ट, एमएलएज या एमपीज के अगेंस्ट 5000 केसेस पेंडिंग थे। दिसंबर 2021 तक का यह आंकड़ा है। अब मैं आपको बताता हूं कि क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स होता क्या है। देखो, क्रिमिनल्स का पॉलिटिक्स में एंटर करना, क्रिमिनल्स का पॉलिटिक्स में एंटर करना, चुनाव लड़ना और चुनाव जीत भी जाना, ये सभी चीजें आती हैं क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स में। अपराधियों का राजनीति में एंटर करना, चुनाव लड़ना और जीत जाना। क्वेश्चन ये उठता है, जनता आखिरकार वोट क्यों देती है क्रिमिनल्स को, या फिर पॉलिटिकल पार्टीज टिकट क्यों देती हैं क्रिमिनल्स को? ये सब डिस्कस करने के बाद पहले मैं आपको ये बताता हूं क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स बैड क्यों है, मतलब खराब क्यों है। सबसे पहली चीज देखो, जो एमपी या एमएलए बनता है ना, उसका काम होता है कानून बनाना, लेकिन वो खुद अपराधी हैं, इसका मतलब वो खुद लॉ ब्रेकर हैं। तो जब लॉ ब्रेकर ही लॉ मेकर बन जाएगा तो कैसे कानून बनेंगे, आप समझ सकते हो। दूसरी चीज, जब देखो क्रिमिनल्स एमपी या एमएलए बन जाएंगे, आपको लगता है वास्तव में उनका ध्यान कानून बनाने की तरफ होगा? नहीं होगा। वो तो बस यही सोचते रहेंगे कि कैसे ना कैसे करके पैसा कमाया जाए, सिर्फ इसी चीज पे उनका ध्यान होगा। और सोच के देखिए हमारी डेमोक्रेसी की कैसी इमेज जाएगी पूरे वर्ल्ड में। हम गर्व महसूस करते हैं इस चीज पे कि भारत की डेमोक्रेसी वर्ल्ड की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, लेकिन दूसरे देशों के सामने कैसी इमेज जाएगी कि 50% एम, एम, एमपी या एमएलए तो हमारे देश में ऐसे हैं जिनके खिलाफ केसेस पेंडिंग है, अपराधी हैं, संसद में बैठे हैं, असेंबली में बैठे हैं। Got it? अब देखो बात ये आती है, जनता उन्हें चुनती क्यों है, और दूसरा इवन विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज उन्हें टिकट ही क्यों देती हैं। देखो, जनता तो इसलिए चुनती है उन्हें क्योंकि ना सरकार बेसिक एमिनिटीज भी नहीं प्रोवाइड कर पाती। बेसिक एमिनिटीज जैसे बिजली, पानी, लैंड ऑर्डर नहीं प्रोवाइड कर पाती। और पुलिस पे आरोप लगते हैं कई बार कि पुलिस तो प्रोटेक्शन देने के बजाय हरास करती है। तो एक आम आदमी को लगता है कि जहां देखो गवर्नेंस का इतना जबरदस्त फेलियर है, कम से कम किसी लोकल गुंडे को इलेक्ट करेंगे, वो पुलिस से तो बचाएगा, वो सुरक्षा तो प्रोवाइड करेगा। हिंदी फिल्मों में दिखाते हैं ना कि लोकल जो क्रिमिनल होता है उसकी ज़्यादा चलती है, वो ज़्यादा लैंड ऑर्डर पे कंट्रोल इस्टाब्लिश करके रखता है बजाय पुलिस के। तो इसी वजह से ना जनता को लगता है कि ये सुपरमैन है, ये हमारी प्रॉब्लम्स का समाधान कर सकता है, कल को कोई दिक्कत आएगी तो इसके पास पैसा भी है, मसल भी है, ये हमें हेल्प करेगा, इसलिए जनता इनको चुनती है। और पॉलिटिकल पार्टीज क्यों इन्हें टिकट देती हैं?
पॉलिटिकल पार्टीज को चाहिए जीतने वाले कैंडिडेट, विनेबल कैंडिडेट। उन्हें क्या ही फर्क पड़ता है केस चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, कौन ध्यान देता है इस चीज़ पे। और दूसरा, पॉलिटिकल पार्टीज को चाहिए पैसा। ये जो क्रिमिनल्स होते हैं ये पैसा प्रोवाइड करते हैं, फंड्स देते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को, इसलिए भी पॉलिटिकल पार्टीज इन्हें टिकटें देती हैं। और क्रिमिनल्स इसलिए एंटर करते हैं, जाहिर तौर पे राजनीति एक ऐसा जरिया है, करप्शन करके जल्दी से पैसा कमाया जा सकता है। और क्रिमिनल्स को ये लगता है कि अभी हमारे खिलाफ केसेस चल रहे हैं, राजनीति में एंटर करेंगे तो उन केसेस को हम बंद करवा लेंगे, हमें संरक्षण मिलेगा, हम और ज़्यादा क्राइम कर सकते हैं अगर राजनीति में आएंगे तो, इसलिए वो एंटर करते हैं। लेकिन देखो, हमारी डेमोक्रेसी का ये दुर्भाग्य है कि ये क्रिमिनल्स पॉलिटिक्स में एंटर करते हैं और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बहुत बड़ी फेलियर है। सालों साल इनके ऊपर केसेस चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, कोई रिजल्ट नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने काफी स्टेप्स लिए हैं, लेकिन आप रिजल्ट देखिए क्या आया है। पहले मैं आपको स्टेप्स बताता हूं सुप्रीम कोर्ट ने क्या स्टेप्स लिए हैं। 2001-2002 के आसपास ना सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया, जो भी कैंडिडेट इलेक्शन के लिए नॉमिनेशन फाइल कर रहे हैं ना, उनको ना सारी जानकारी देनी होती है कि मेरे खिलाफ कौन-कौन से केसेस पेंडिंग हैं। महेश एमएलए बनना चाहता है मध्य प्रदेश में, महेश को नॉमिनेशन फाइल करते वक्त सब इंफॉर्मेशन देनी होती है, मेरे पास इतने पैसे हैं, मेरी एसेट इतनी है और मेरे खिलाफ ये ये केसेस पेंडिंग हैं। ये चीज पहले नहीं हुआ करती थी, सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया 2001 में, तब से लागू हुई। दूसरी चीज, नोटा का प्रोविजन किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। नोटा मतलब आपको कोई कैंडिडेट पसंद नहीं है, आपकी कंस्टिट्यूएंसी में जो कैंडिडेट सिलेक्शन लड़ रहे हैं ना, आपको एक भी पसंद नहीं है, तो आप नन ऑफ the above पे वोट दीजिए, नोटा पे। ये प्रोविजन सुप्रीम कोर्ट ने किया। दूसरा, लिली थॉमस केस में सुप्रीम कोर्ट का एक अहम जजमेंट आया। इस जजमेंट से पहले जब देखो किसी एमएलए या एमपी को किसी केस में दो या दो से अधिक साल की सजा होती थी ना, तो उसे तीन महीने का टाइम मिलता था अपील फाइल करने के लिए। इमीडिएट एक्सपेल्सन नहीं होता था हाउस से, डिस्क्वालिफिकेशन इमीडिएट नहीं होता था। लेकिन लिली थॉमस केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला, जैसे ही किसी एमपी या एमएलए को दो या दो से अधिक साल की सजा होती है ना, खत्म, फिनिश, मतलब उसी की उसी समय डिस्क्वालिफिकेशन उस एमपी या फिर एमएलए की। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अच्छा था। और क्या किया सुप्रीम कोर्ट ने, 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि एक साल के अंदर अंदर सारे केसेस डिस्पोज किए जाएं, स्पेशल बेंच स्टैब्लिश की जाए। लेकिन हुआ नहीं, ऑर्डर दिया था, हुआ नहीं। फिर इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में एक अच्छा वर्डिक्ट दिया था कि विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज ना बताएं पब्लिक में हमने कितने क्रिमिनल्स को टिकट दी है, न्यूज़पेपर के माध्यम से बताएं, टीवी चैनल्स के माध्यम से बताएं। तो आपको पता है पॉलिटिकल पार्टीज तो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बड़ी चालू हैं। वो क्या करती, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर इंप्लीमेंट करने के लिए ना ऐसे न्यूज़पेपर में ऐड देती जिनको कोई पढ़ता ही नहीं है, लोकल न्यूज़पेपर नहीं है जिसको पढ़ने वाले चार लोग हैं, वहां पे बता दिया कि हमने दस क्रिमिनल को टिकट दी है। और न्यूज़ चैनल्स में ऐड दी जाती, बताया जाता पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा, तो रात को बताया जाता दो बजे। दो बजे अब कोई जा, कौन जागता है, कौन सुनेगा, समझ गए। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने तो अच्छी इंटेंशन के साथ आदेश दिया था पॉलिटिकल पार्टीज को कि आप पब्लिक में बताइए कि आपने कितने क्रिमिनल्स को टिकट दिया है। पॉलिटिकल पार्टीज ने बताया, लेकिन इस ढंग से कि किसी को पता ना लगे। अब ये सारे पॉइंट्स हैं, देखो सुप्रीम कोर्ट ने तो स्टेप्स लिए, बट सिचुएशन ज्यों की त्यों है। तभी तो सुप्रीम कोर्ट को एक बार फिर से गाइडलाइंस देनी पड़ी कि भैया जल्दी से जल्दी केस डिस्पोज करो एमपीज और एमएलएज के अगेंस्ट। ये सारी गाइडलाइंस अब जाके सुप्रीम कोर्ट ने दी हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल अशोक गुलाटी का है, इंडियन एक्सप्रेस का। अशोक गुलाटी एग्रीकल्चर के इश्यूज पर लिखते हैं। देखो पोल्यूशन के लिए ना एक मेन फैक्टर जो रिस्पॉन्सिबल बताया गया है वो है स्टबल बर्निंग। स्टबल आपको पता है क्या होता है। पैडी की कल्टीवेशन के बाद, मतलब हार्वेस्टिंग जब की जाती है पैडी की, तो जो पीछे कचरा रह जाता है उसको जला दिया जाता है किसानों के द्वारा। अब किसान स्टबल बर्न ना करें, इसके बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, जैसे किसानों को इंसेंटिवाइज किया जाए, इसके अलावा हैप्पी सीडर मशीन्स का इस्तेमाल किया जाए, डीकम्पोजर का इस्तेमाल किया जाए। इस पे हमने आर्टिकल्स डिस्कस किए हैं कैसे स्टबल को टैकल किया जाए। राइटर कहते हैं ये तो देखो आप सिम्टम्स का इलाज कर रहे हो कि स्टबल जो है उसे कैसे टैकल किया जाए, लेकिन सबसे बड़ा इशू ही पैडी कल्टीवेशन है। पैडी कल्टीवेशन कायदे से नहीं होनी चाहिए पंजाब में, हरियाणा के कुछ हिस्सों में नहीं होनी चाहिए। क्यों? पंजाब में तो देखो बहुत कम लोग राइस कंज्यूम करते हैं, फिर भी पंजाब में इतना पैडी कल्टीवेट किया जाता है। इसका एकमात्र रीजन रिस्पॉन्सिबल है क्या? एमएसपी। सरकार अच्छा एमएसपी देती है पैडी पे, इसलिए किसान पैडी उगाते हैं। लेकिन देखो सरकार को दूसरी फसलों पे अच्छा एमएसपी देना चाहिए ना, जैसे मिलेट्स पे, लेंटिल्स पे, पल्सेस पे, ऑयल सीड्स पे, इन पे सरकार अच्छा एमएसपी दे तो किसान ये उगाने लगेंगे। लेकिन सरकार देती नहीं है। सरकार जानबूझ के पैडी पे एमएसपी ज्यादा देती है, किसान यहाँ पे पैडी ज्यादा उगाते हैं। ना सिर्फ इसकी वजह से स्टबल बर्निंग होती है, बल्कि आप ये देखिए ना ग्राउंड वाटर लेवल कितना नीचे जा रहा है, पैडी की खेती में कितना पानी यूज होता है।
चाइना जैसे चलाक देश क्या कर रहे हैं, अपने देश में पैडी कल्टीवेशन कम हो, इसके लिए सस्ता जो राइस है ना वो इंपोर्ट कर लेते हैं दूसरे देशों से। हमारे जैसे देश राइस को एक्सपोर्ट करते हैं, लेकिन ये नहीं समझ पाते राइस एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो मतलब इतना सारा पानी तो हम फ्री में दूसरे देशों में भेज रहे हैं, क्योंकि एक किलोग्राम राइस उगाने के लिए बहुत पानी कंज्यूम होता है। तो यही पॉइंट्स राइटर देते हैं। मेन जो जड़ है ना वो ये है पैडी कल्टीवेशन नहीं होनी चाहिए इस रीजन में, वहाँ होनी चाहिए जहाँ पे पानी बहुतायत में है, यहाँ पे पानी बहुतायत में नहीं है। अब सरकार को एक्शन लेना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट, पैडी के बजाय दूसरी फसलों पर सरकार अच्छा एमएसपी दे ताकि किसानों को मोटिवेट किया जा सके दूसरी फसलें उगाने पर। नेक्स्ट पॉइंट, अब देखो वो ब्लॉक्स जहाँ पे स्टबल बर्निंग ज्यादा है या फिर ग्राउंड वाटर का डिप्लीशन बहुत ज्यादा हो चुका है, वहाँ पे सरकार पैडी की जो प्रोक्योरमेंट है वो कम कर दे उस एरिया में जहाँ पे स्टबल बर्निंग ज्यादा होती है या फिर ग्राउंड वाटर का डिप्लीशन ज्यादा हुआ है, सरकार उस एरिया से कम पैडी प्रोक्योर करे तो किसानों को अपने आप डिमोटिवेशन होगा फिर पैडी उगाने में। आड़तिया का कम्युनिकेशन कैप कर दो, मैक्सिमम लिमिट रख दो तीन परसेंट, इसकी वजह से भी पैडी पे फोकस कम होगा। किसानों को स्पेशल सपोर्ट पैकेज दो, एमएसपी तो ज्यादा दो ही, मिलेट्स वगैरह उगाने के लिए ना किसानों को स्पेशल सपोर्ट पैकेज दो, कुछ एक्स्ट्रा इंसेंटिव उनको दो। इसके अलावा सरकार पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में ना राइस देने के बजाय मिलेट्स देना स्टार्ट करें, इससे मिलेट्स की कंजम्पशन बढ़ेगी और किसान मिलेट्स ज्यादा उगाना स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट, सरकार ज्वार, बाजरा, रागी ये फसलें भी प्रोक्योर करना स्टार्ट करे, जैसे आज के समय में राइस और वीट की प्रोक्योरमेंट होती है। इसके अलावा 20% ब्लेंडिंग मैंडेटरी होनी चाहिए पेट्रोल पंप्स पर, इथेनॉल की, पेट्रोल की, मतलब इथेनॉल 20%, बाकी 80% पेट्रोल। ये टारगेट जल्दी से जल्दी अचीव किया जाए। तो ये कुछ पॉइंट्स अशोक गुलाटी दिए देते हैं जो मैंने आपको इस आर्टिकल से एक्सट्रैक्ट करके दिए। कुल मिला के वो दोष पैडी कल्टीवेशन पे मरते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है देखो वो मल्टीकल्चरलिज्म से संबंधित है। छोटा सा आर्टिकल है इकोनॉमिक टाइम्स का, आप जीएस पेपर वन सोसाइटी से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इससे पहले कि हम आज का आर्टिकल डिस्कस करना स्टार्ट करें, आप मल्टीकल्चरलिज्म का सिंपल मतलब बता दीजिए, बिल्कुल सिंपल भाषा में, टेक्निकल डेफिनेशन नहीं चाहिए, सिंपल भाषा में लेमैन टर्म्स में, ताकि आप समझ सको। देखो मल्टीकल्चरलिज्म एक सिंपल ऐसा कंसेप्ट है जो ये कहता है सभी तरह के जो कल्चर्स हैं ना किसी भी देश में, जैसे इंडिया में मेजोरिटी में हिंदू हैं, माइनॉरिटी में मुस्लिम्स हैं, सिख हैं, क्रिश्चियंस हैं, ये तो हमने धर्म की बात की। एथनिक ग्रुप्स अलग अलग हैं। सभी कल्चर्स, रिलीजन्स और एथनिक ग्रुप या फिर रेस है ना, उनको एक्नोलेज करना, डिफरेंसेस को एक्नोलेज करना, आपस में रिस्पेक्ट हो, ये भी इंश्योर करना, ये भी मल्टीकल्चरलिज्म में आता है। अब देखो इंडिया जो है, इंडिया में तो आपको पता है वैसे ही बहुत सारे कल्चर्स हैं, तो इंडिया ना हमेशा से एक टॉलरेंट कंट्री रहा है और ये इंडिया का एडवांटेज भी है। यहाँ पे ना देखो दो तरह के मॉडल्स होते हैं। यूएस में भी आपको पता है अलग अलग कल्चर्स के लोग रहते हैं, बट यूएसए ने इस डाइवर्सिटी को अलग ढंग से टैकल किया है और इंडिया ने इस डाइवर्सिटी को अलग ढंग से टैकल किया है। आप डिफरेंस देखिए, यूएसए में जब मॉडल है ना वो है मेल्टिंग पोट। अलग अलग कल्चर्स के जब लोग यूएसए में जाते हैं ना तो वो मिलके एक कल्चर बनाते हैं, अमेरिकन कल्चर। अमेरिकन वैल्यूज के बारे में आपने काफी सुना होगा, जिसमें लिबरलिज्म, टॉलरेंस, पैसा कमाओ, ये सब चीजें आती हैं, इंडिविजुअलिज्म। दूसरी तरफ हमारा जो मॉडल है ना वो है सैलेड बाउल मॉडल। इसमें क्या है, आप यहां पर देखो, सारी वैल्यूज मिलके एक वैल्यूज नहीं बनाती, ये सब जो है अपनी आइडेंटिटी तो है अलग से बरकरार रखते हैं। जैसे सलाद की एक प्लेट होती है ना, सबकी आइडेंटिटी अलग दिखती है आपको, ओनियन, टोमेटो जो भी सलाद में है उनकी आइडेंटिटी आपको अलग दिखती रहती है। तो ये है इंडिया का मॉडल, सैलेड बाउल मॉडल। इसमें अलग अलग जो कल्चर्स है ना, अपनी आइडेंटिटी जो है वो बरकरार रखते हैं, लेकिन यूनिटी को मेंटेन करते हुए, जो हमारा फेमस कंसेप्ट है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो देखो आर्टिकल में यह कहा जाता है मल्टीकल्चरलिज्म जो है वो इंडिया की एक स्ट्रेंथ है हमेशा से। अब कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम हमारी इस स्ट्रेंथ को ना खो दें किसी भी रिस्ट्रिक्शन की वजह से। जैसे देखो डाइटरी रिस्ट्रिक्शन, डाइट पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया। जाहिर तौर पर राइटर साफ तौर पर बोलते नहीं है, लेकिन उनका इशारा दिल्ली में जो मीट बैन हुआ ना उस पर है, या फिर आप क्या पहन सकते हो क्या नहीं पहन सकते हो इसको लेके यहां पर राइटर का इशारा है हिजाब बैन की तरफ। तो इन छोटी छोटी चीजों पर लड़ना नहीं चाहिए विभिन्न कम्युनिटीज को, मतलब डायरेक्टली आरोप नहीं लगाते हैं राइटर किसी पर भी, लेकिन जनरल बात बोलते हैं कि देखो इन इश्यूज पर हमें ज्यादा ध्यान दिए बिना कुछ ऐसी चीजों पर ध्यान देना चाहिए जिससे देश आगे बढ़े, हम हमारी सिविलाइजेशन को, हमारे देश को महान बना सकें। जैसे देखो आवश्यकता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी को हमारे देश में डेवलप करने की, देश को कैसे फर्दर आगे ले जाया जा सकता है उस पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, रोजगार कैसे जनरेट किया जाए उस पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, बजाय इन छोटी-छोटी चीजों पर हमारे देश में विभिन्न कम्युनिटीज अगर देखो लड़ती रहेंगी तो जिस चीज को लेकर हमेशा से हमारा एज रहा है ना मल्टीकल्चरलिज्म, उस चीज को लेकर हमारा एज जो है वो हम खत्म कर देंगे। अगर देखो सोसाइटी में ही इंस्टेबिलिटी रहेगी, सोसाइटी में ही पीस नहीं रहेगी, तो कैसे देश आगे बढ़ेगा।
सोच के देखिए, यूथ अगर अपनी एनर्जी नष्ट कर देंगे इन सब चीजों पर, मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूं। एक तो देखो, यूथ जो है यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस देखें, हिजाब होना चाहिए नहीं होना चाहिए, हिजाब बैन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, या फिर दिल्ली में मीट बैन होना चाहिए नहीं होना चाहिए। देखो मतलब डिस्क्लेमर है, मैंने भी ये वीडियो बनाई थी एथिक्स के पर्सपेक्टिव से, दूसरे चैनल पे हम डिस्कशन करते हैं ना, तो ये इशू मैंने भी डिस्कस किया था, बट मजबूरी है हमारी, तो अब यूपीएससी इस पर पूछ सकती है, एथिकल पर्सपेक्टिव से हमने डिस्कस किया था। लेकिन मुझे आप एक बात बताइए, अगर हमारा यूथ इन सब चीज़ों को डिस्कस करने में टाइम वेस्ट करता है, या फिर जो नए नए आइडियाज़ हैं, स्टार्टअप कैसे बने, नई नई टेक्नोलॉजीज को कैसे डेवलप करें, रोजगार के अवसर कैसे पैदा हों, उन पर टाइम अपना इन्वेस्ट करता है, तो किससे फायदा होगा? आप बताइए किससे फायदा होगा? जाहिर तौर पर अगर साइंस एंड टेक पर ध्यान देंगे, इनोवेशन पर ध्यान देंगे, गरीबी पर ध्यान देंगे तो ज्यादा फायदा होगा। एक क्वेश्चन देखो बहुत बार पूछा जाता है, आपने सेकुलरिज्म पढ़ा होगा, सेकुलरिज्म तो देखो हमने भी काफी बार पुरानी वीडियोस में डिस्कस किया है। एक क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है और आप बताइए आपको उस क्वेश्चन के बारे में क्या लगता है। क्वेश्चन ये है, एक जो टर्की के पुराने शासक थे ना अटाटुर्क, उनका मॉडल था कि आप अपना रिलीजन ना घर छोड़ के आइए, घर से बाहर आप निकलते हो ना, आप मतलब कोई ऐसी चीज बाहर मत पहन के आइए जिससे पता लगता हो कि आप इस धर्म के हो या फिर इस एथनिक ग्रुप से हो। सब कुछ आप घर के अंदर छोड़ के आइए, बाहर आप बन के आइए एक नॉर्मल इंसान की फॉर्म में। हर एक पर्सन को अपने कल्चर पर गर्व होना चाहिए, ये बात देखो सही है। हर एक पर्सन, कोई पर्सन अगर वो किसी भी धर्म से हो, अगर अपने धर्म पे गर्व महसूस करता है तो इसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन जब ये चीजें होने लगती है ना कि मेरा धर्म सही है, आपका धर्म गलत है, तब टकराव पैदा होता है। हमें आपस में ना सबके अलग-अलग धर्म है, अलग-अलग वैल्यूज हैं, उनको रिकॉग्नाइज करना चाहिए और धर्म को समय के अनुसार चेंज भी करना चाहिए। अगर किसी धर्म में कोई चीज गलत है ना, क्योंकि समय चेंज हो चुका है, अब बहुत सारी चीजें देखो किसी धर्म में, चाहे कोई भी धर्म हो, अब दसवीं सेंचुरी में, ग्यारहवीं सेंचुरी में, बारहवीं सेंचुरी में कुछ चीजें किसी धर्म में प्रिवेलेंट थी, तो आज समय चेंज हो चुका है। आपको पता है आज वैल्यूज चेंज हो चुकी हैं, समय चेंज हो चुका है। अगर आप दसवीं शताब्दी में प्रिवेलेंट उन, उस धर्म की वैल्यूज को आज के धर्म में इंप्लीमेंट करने की कोशिश करोगे तब भी विवाद आएगा। तो हमें रिलीजन को प्रोग्रेसिव बनाने की आवश्यकता है, अलग-अलग धर्मों में जो वैल्यूज हैं उनको रिकॉग्नाइज करने की आवश्यकता है। और इसके साथ-साथ एक जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि धर्म को आप घर के अंदर छोड़ के आओ, लेकिन बाहर जो है आप एक नॉर्मल इंसान की फॉर्म में निकल के आओ, आपस में ह्यूमैनिज्म को आप ज्यादा तवज्जो दो, इस क्वेश्चन को लेके आपका क्या मानना है? तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल रैगिंग से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो, बहुत सारे कानून सरकार के द्वारा बनाए गए हैं, बहुत सारे रेगुलेशंस जारी किए गए हैं ताकि कॉलेज कैंपसेस में सीनियर्स के द्वारा जो रैगिंग की जाती है ना जूनियर्स के ऊपर, उसे रोका जा सके। तीन महीने पहले की बात है, वेस्ट बंगाल के जादवपुर यूनिवर्सिटी में सत्रह साल के एक स्टूडेंट की हत्या कर दी गई सीनियर्स के द्वारा रैगिंग में। लेकिन तीन महीने बाद भी रैगिंग की घटनाएँ रुकी नहीं है। अब नई खबर आई है तमिलनाडु से। तमिलनाडु के पीएसजी कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में एक जूनियर स्टूडेंट फ़र्स्ट ईयर का, उसे मारा पीटा गया सीनियर्स के द्वारा, सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के द्वारा मारा पीटा गया, पैसे छीन लिए गए, हेड सेव कर दिया गया, मतलब डिग्निटी पूरी तरह से हर्ट कर दी गई, वायलेट कर दी गई उस फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट की। सातों जो एक्यूज स्टूडेंट्स हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। देखो, राइटर कहते हैं वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु दोनों one of the earliest state हैं जिन्होंने रैगिंग को बैन करने के लिए कानून बनाया। बट अभी भी ना बहुत सारे गैप्स हैं, तभी तो रैगिंग पूरी तरह से रुकी नहीं है, डेटरेंस नहीं है सीनियर स्टूडेंट्स में। डेटरेंस मतलब डर नहीं है। आमतौर पे ना सीनियर स्टूडेंट्स जो रैगिंग करते हैं ना, आरोपी पाए जाने पे, अपराधी पाए जाने पर भी उनको छोड़ दिया जाता है। कॉलेज कहता है कि क्यों इनका इनका मतलब अगर इनको कॉलेज से एक्सपेल कर दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा तो इनका भविष्य खराब हो जाएगा, तो इनको छोड़ देते हैं। तो इस वजह से ना स्ट्रॉन्ग एक्शन कॉलेज प्रशासन के द्वारा नहीं लिया जाता, तो डर पैदा नहीं होता सीनियर्स में। और सबसे बुरी बात पता है क्या है? सबसे बुरी बात यह है कि इस साल जिन जूनियर्स की रैगिंग हो रही है, अगले साल वो खुद जाके सीनियर बन जाते हैं और वो खुद रैगिंग लेते हैं। ये सबसे ज़्यादा हैरानी वाली बात है, मतलब परेशान करने वाली चीज़ है। कम से कम जिन जूनियर्स की रैगिंग हुई उनको तो समझना चाहिए ना रैगिंग होने पे हम पे क्या बीतता है, इसलिए हमें नहीं लेनी चाहिए। बट ऐसा कुछ नहीं होता। और ऐसा नहीं होता कि फ्रेशर्स जब आते हैं कॉलेज में तो शुरू के दो तीन महीने में, एक दो महीने में रैगिंग हो, नहीं, ऐसा नहीं, पूरे साल चलता रहता है। सुप्रीम कोर्ट की कमेटी आई थी, आर के राघवन कमेटी, 2007 में ना काफ़ी सारे अच्छे पॉइंट्स दिए थे सुप्रीम कोर्ट की इस कमेटी ने। रिपोर्ट का नाम था the menace of ragging in educational institutions and measures to curb it. Supreme court के ना पैनल ने ये बोला था, रैगिंग एक प्रकार से ना psychopathic behaviour and reflection of deviant personalities हैं। इसके बाद नहीं, इससे पहले 1999 में यूजीसी ने रैगिंग को बैन करने की बात कही थी, prohibition, prevention and punishment approach to curb ragging. तीन चीजें हैं यूजीसी की इस रिकमेंडेशन में। प्रोहिबिशन मतलब पूरी तरह से बैन, प्रिवेंशन मतलब रैगिंग को प्रिवेंट करो और जो करते हैं उनको पनिश करो। राइटर कहते हैं देखो, सरकार का और कॉलेज प्रशासन का ना मेन फोकस है प्रोहिबिशन पे, रैगिंग को बैन करने पे, बट प्रिवेंशन पे फोकस नहीं है।
प्रिवेंशन के नाम पे दो तीन चीज़ें कर दी जाती हैं। कॉलेज में कुछ जगहों पर बोर्ड लगा दिया जाता है, ragging is prohibited, no ragging. इसके अलावा हम रैगिंग नहीं करेंगे, इस प्रकार का फॉर्म साइन करवा लिया जाता है। बस यही चीज़ें हैं। जबकि देखो होना क्या चाहिए, ऐसा इन्वायरमेंट, ऐसा इकोसिस्टम होना चाहिए कॉलेज में कि बच्चा ना वार्डन के पास पहले जाए, अगर उसे रैगिंग का सामना करना पड़ता है, उसे विश्वास होना चाहिए कि वार्डन एक्शन लेगा। अगर बच्चा वार्डन के पास ना जाके, प्रिंसिपल के पास ना जाके, अगर अपने पेरेंट्स के पास जाता है ना रैगिंग की शिकायत करने के लिए, तो कहीं ना कहीं ये कॉलेज प्रशासन की फेलियर है कि वो बच्चे में विश्वास नहीं दिला पाई कि अगर आप हमारे पास आते हो तो हम एक्शन लेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कंटेक्ट होना चाहिए कॉलेज प्रशासन। और दूसरी तरफ अगर देखो किसी कॉलेज में रैगिंग होती है, रैंडम चेक सरकार करवाए, तो फिर उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाए, रैंडम चेकिंग होनी चाहिए। अगर देखो किसी कॉलेज का नाम खराब होता है ना रैगिंग की वजह से, तो बल्कि उस कॉलेज को ही नुकसान होता है, वहां कौन पढ़ना जाएगा। एकेडमिक रेपुटेशन भी खराब होती है कि ये कॉलेज क्या ही कॉलेज है, रैगिंग नहीं रोक पा रहा है। इसलिए देखो सरकार और कॉलेज प्रशासन दोनों प्रिवेंशन पे भी फोकस करें। जिन राज्यों ने अभी तक रैगिंग को रोकने के लिए कानून नहीं बनाया है वो राज्य कानून बनाए, कॉलेज प्रशासन उनको अच्छे से इंप्लीमेंट करे। बात देखो इंप्लीमेंटेशन और डेटरेंस की है, कानून है, रूल्स हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया रैगिंग से संबंधित। इसके बाद क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चंस, एक तो पैडी कल्टीवेशन से संबंधित पंजाब हरियाणा के कुछ पार्ट्स में, और दूसरा क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स से संबंधित। दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको देना है 250 वर्ड्स में। फिर ये प्री का क्वेश्चन है मिलेट से संबंधित। दो फैक्ट्स हैं मिलेट्स के बारे में, ध्यान से पढ़िए। Statement first and statement second, ध्यान से पढ़िए। पढ़ लिया? अब बताइए दोनों में से कौन सा फैक्ट सही है, कौन सा गलत है। मन में सोच लीजिए, फिर आंसर देता हूं। देखो दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है सी, यानी बोथ वन एंड टू। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। एक बार फिर से आपको हैप्पी दिवाली, अच्छे से दिवाली सेलिब्रेट कीजिए। कैसी लगी आपको डिस्कशन वो भी बताइएगा। Thank you, thank you very much for discussion.